Hello everyone, welcome to my channel recipes Hub. आज मैं आपके लिए लेकर आई हूँ चिकन रोल की रेसिपी। इस चिकन रोल को मैंने बिल्कुल रेस्टोरेंट जैसा बनाने की कोशिश की है ताकि वैसा स्वाद आए और वैसा लुक आए। आप यकीन नहीं मानेंगे, बिल्कुल वैसा ही बना है या फिर उससे भी अच्छा बना है और बहुत ही आसान तरीके से मैंने इसे बनाना बताया है। तो चलिए इस वीडियो को शुरू करते हैं। मेरी रेसिपी पसंद आती है तो इसे ज़रूर से लाइक करें। तो इसके लिए मैंने 300 ग्राम बोनलेस Chicken लिया है। आप अपनी मर्जी के हिसाब से कम ज़्यादा कर सकते हैं जितना बनाना चाहें। इसको धोकर मैंने छन्नी में रख दिया ताकि इसमें जो पानी है निकल जाए। बिल्कुल सूखा होना चाहिए Chicken, ताकि जो मसाले हम इसमें लगाएंगे बिल्कुल अच्छी तरह से लिपट जाए। अब इसको दो तरीके से मैं मैरिनेट करूंगी। पहला मैरिनेट करने जा रही हूँ मैं, तो इसमें अदरक लहसुन का पेस्ट एक बड़ा चम्मच ले लीजिए, नमक स्वाद के अनुसार, और मिर्ची पाउडर 1.5 छोटा चम्मच और हल्दी पाउडर आधा छोटा चम्मच। इनको Chicken में हम डाल देंगे और एक बड़ा चम्मच डालेंगे नींबू का रस। और अब इसे हम Chicken में अच्छी तरह से मिला लेंगे। पूरा मसाला पूरे Chicken में लग जाना चाहिए एक बराबर। और अब इसे हम ढक कर या क्लिंग पेपर रैप कर दीजिए और इसे फ्रिज में रख दीजिए 2 घंटे के लिए। अच्छी तरह से मैरिनेट हो जाएगा। इससे आपका Chicken बिल्कुल सॉफ्ट और जूसी बनेगा। और Chicken हमारा मैरिनेट के लिए चला गया है। तो अब हम बनाएंगे डो। इसका डो बनाने के लिए 1 कप मैंने मैदा लिया है और उसमें नमक डाल दीजिए स्वाद के अनुसार और 1 बड़ा चम्मच तेल। मिला लें अच्छी तरह से और थोड़ा थोड़ा पानी डालकर इसका एक सॉफ्ट सा डो बनाएंगे। आप मैदा खाना नहीं पसंद करते तो आप इसकी जगह आधा आटा आधा मैदा ले लें या फिर सिर्फ आटे से भी रोटी बना सकते हैं। मैं रेस्टोरेंट स्टाइल में बना रही हूँ तो यहाँ पे आटे मैदे का इस्तेमाल कर रही हूँ। 10 मिनट इसको ढककर रख दें ताकि अच्छी तरह से सेट हो जाएगा। अब मैं यहाँ पे एक सॉस बना रही हूँ। तो 2 बड़े चम्मच मेयोनीज लें और 1 बड़ा चम्मच टोमेटो केचप, इनको मिला लें। ये बहुत ज़्यादा टेस्टी सॉस बन जाता है और चिकन रोल में अक्सर यही लगाया जाता है। आप चटपटा खाना चाहते हैं तो धनिया पत्ती की चटनी बनाकर भी रख सकते हैं। अब एक बोल में एक अंडा तोड़कर और उसमें एक चुटकी नमक डाल लें। इनको फेंट कर रख लें आप। तो ये छोटी छोटी तैयारियां हमने कर ली। Chicken हमारा मैरिनेट हो गया है बहुत अच्छी तरह से, ये देखिए। अब सेकेंड मैरिनेट करने के लिए इसमें मैंने Chicken मसाला डाला है 1.5 छोटा चम्मच, गरम मसाला 1 छोटा चम्मच और ये कश्मीरी लाल मिर्ची है ताकि इसमें अच्छा सा कलर आएगा, तीखा नहीं होता ये। अगर आपके पास नहीं है तो आप थोड़ा सा फूड कलर ले लें लाल वाला, या भी इसको भी स्किप कर सकते हैं। दही मैंने यहाँ ली है 2 बड़े चम्मच। देखिए कितनी थिक दही है। इसको मैंने छन्नी में अच्छा रख कर इसका पानी निकाल दिया था एक्स्ट्रा। और दही के लिए इसमें नमक डालेंगे हम 2 चुटकी, क्योंकि Chicken में हमने बराबर नमक डाला है, सिर्फ दही के लिए इसमें नमक डाला है। इनको अच्छी तरह से मिला लें, बिल्कुल अच्छी तरह से पूरा मसाला Chicken में आ जाना चाहिए। ये देखिए बहुत अच्छी तरह से मिल गया है। अब इसे हम कुक करेंगे। आप इसे तंदूर भी कर सकते हैं सींक में लगाकर, लेकिन मैं इसे पैन में पकाना ज़्यादा पसंद करूँगी क्योंकि ये आसान है। पैन में 2 बड़े चम्मच तेल डालें और अच्छी तरह से गर्म कर लें और तेल को बिल्कुल इस तरह से पैन में लगा दें। ऐसा करने से क्या होता है, आपका पैन ना नॉन स्टिक जैसा काम करता है। अब इसमें हम Chicken को डालेंगे। Chicken को पकने में 15 मिनट का टाइम लग जाएगा मैक्सिमम, और इसे ढक कर पकाएं और बीच बीच में चलाते रहें ताकि ये बॉटम में ये जले ना, और धीमी आंच पर पकाएं। बहुत ही अच्छा Chicken बनता है। ये देखिए हमारा Chicken पक चुका है। मसाले भी जो मतलब सूख गए हैं, बिल्कुल अच्छी तरह से लिपट गए हैं Chicken में। और देखिए मैं एक तोड़ के दिखाती हूँ इसको, कितना सॉफ्ट बना है बिल्कुल। ये देखिए, अब इसे साइड में रखें। अब हम रोटी बनाएंगे। आटे को एक बार से फिर से हम थोड़ा सा गूँथ लेंगे और जो रोल की चपाती है ना, नॉर्मल चपाती से थोड़ी बड़ी बनाएंगे। इस चपाती को आप पतला बेलें या फिर आप इसका पराठा भी बना सकते हैं, लच्छा पराठा बना लीजिए, जो आप बना सकते हैं, जो आपको इजी लगे वो वैसा कर लीजिए। देखिए बहुत ही पतला मैंने ये रोटी बनाया है। चपाती को अच्छी तरह से दोनों तरफ से सेक लेंगे, बिल्कुल भी कच्चा नहीं रहना चाहिए। अब मैं दोनों तरफ से हल्का हल्का सा तेल लगा रही हूँ, आप बटर भी लगा सकते हैं इस पे। अब इसके ऊपर जो हमने एग रखा था ना फेंट कर, उसको डालेंगे एक तरफ और इसे पलट कर हम पका लेंगे। चपाती हमारी बन चुकी है। अब इस चपाती के ऊपर हम सॉस लगाएंगे जो हमने बनाया था मेयोनीज और केचप मिलाकर, और इस पे बीचों बीच में लगाएं Chicken. जो Chicken आप ले रहे हैं, Chicken को छोटे छोटे पीसेस में लें, इससे रोल करना आसान रहता है। बड़े पीसेस रहेंगे तो रोल करना थोड़ा मुश्किल हो जाता है। और अब इस तरह से हम इसको क्लोज करेंगे बिल्कुल। और ये देखिए आपका ये रोल तैयार हो गया। चिकन रोल काफ़ी टेस्टी है और दिखने में बहुत अच्छा दिख रहा है। और ये चिकन रोल काफ़ी टेस्टी बनी है और आप भी इसे ज़रूर से बनाएं और कमेंट करके बताएं कि आपको ये मेरी रेसिपी कैसी लगी। वीडियो पसंद आता है तो इसे ज़रूर से लाइक करें और मेरे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ इसे सब्सक्राइब कर लें। Thank you, bye bye.